प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी को दुबारा प्रदान मंत्री बनाने हे तु रन्फर नमों अगेन कारेकरम का आयोजन किया गया अंतरास्ट्रे ख्याती प्राप्ट धावक समीर सिंग और स्नेहा सिंग लगभग 70 किलोमेटर की दोर में भाग लिया कारेक्रम के शिवारम केंद्रिय मंद्री वपटना साहिब से लोग सुभा के प्रत्या शिक्षी रविशंकर प्रसादी द्वारा जंडा दिखा कर किया जाएगा जब महागड़ बंदन बन रहते बुरे लोगों का तब हम सब एक जुट होकर अच्छे लोग मोदी जी को वापस भारी मजदान से जिता कर इस देश का प्रिया जागेगा और देश का विकास होगा तभी हमारा विकास होगा स्नेहा सिंग और समीर सिंग अब देखिए क्या लिखा है फिर एक बार मोदी सरकार नमो अगयर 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 यह दोनों दोड़ते हैं देश के विभिन्न नगरों में जाकर दोड़ रहे हैं आज वो पत्ना में दोड़ेंगे और उनका एक मात्र मिशन है कि मोदी जी के सरकार दुबारा आए आज पत्ना शहर में जब यह आए हैं तो मैं स्वैमिन का भी नंदन करता हूँ हमारे मेत्र पार्टी के वरिष्ट नेता अधरणी अरुन कुमार सिना जी मुख सचितक यहाँ पर हैं सजीव चौरस्या-जी दिखा के विज्ञैक व भी उपस्थित हैं हमारे पार्टी के जिलाध्यक सितालाम पांड़ेय उपस्थित हैं और समारे हमारे संजीव चौरस्या-जी के निवास स्थान पर लेक आरिकरम है तो इनका बहुत अभी नंदन है इनकी दौड बताती मैं इन दोनों का बहुत अभिनंदन करता हूँ, हम सबों की शुभ कामना है, दोड़े और विश्वा से दोड़े. दस साल में कितने नौकरी दिया, आज आपने नौकरी की बात की है, तो अच्छा है हमारे सारे यहां के वरिश्ट नेता विधाय खड़े हैं, दट वगरा, हमने लगभग 13 करोड लोगों को मुद्रा योजना दिया, उसमें 4 करोड फर्स टाइम लोग हैं, नौकरी मिली की नह जो देश में संक्या बैस का सवा तीन लाक हो गई है, बिहार में लोगों को मिली है, आज छोटे शारों में बीपियो खुल रहा है कि नहीं, पत्ना में 8 बीपियो खुला है, मुझदफरभू में खुला है, आगे गया में खुलने वाला है, तो जब देश की आर्थिक बादा वैसे ही है, जैसा इंद्रा गांज ने कहा था, गरीबी हटाओ, एकहतर में, बस नारे काम कुछ नहीं, खिसानों के लिए अलग बजट आएगा, भई आप अलग बजट करो, अलग विभाग करो, काम तो बताओ, अगर नर्मोदी सरकार ने कहा कि हम बजट किसानों क एकाउंट में पैसा भेजेंगे, तो पैसा पहुच गया, आप उचे बताइए, एक लाख करोड के इरिगेशन की योजनाय चालू हो गई, किसानों के लिए फसल विमाय योजना चालू हो गई, पूरे आपके जो फटलाइजर है, उससे नीम कोट हट गया, तो उसकी लाइ भी नहीं, कॉंग्रेस पार्टी का मैनिफेस्टो, देश को तोडने वाला दस्तावेज है, टुक्ले टुक्ले गैंग, जिनका नारा है भारत तेरे टुक्ले होंगे, इन्शाल्ला, इन्शाल्ला, उनके दिलों को मजबूत करता है, क्या कहते हैं कि हम देश द्रोह का देश को तोडने के लिए, क्या उनके खिलाफ हिंदुस्तान की पुलिस, हिंदुस्तान की सुरक्षा बने काम नहीं कर रहे हैं, कॉंग्रेस का मैनिफेस्टो, सेना सुरक्षा बनों के मनों बल को तोडने वाला है, यह बहुत ही गंभीर आरोप है, कि देश की सबसे पुरा और जहां तक उनके बागी घोशनाएं हैं हम ये बज़ेट लाएंगे हम वो बज़ेट लाएंगे 70 साल में 55 साल कॉंग्रेस ने राज किया काम क्या किया आपने ये तो बताइए तो उनका चुनावी घोशनापत यही है कि दिन में सपने देखने पर किसी को पाबंदी नहीं है और आस्मान में हवाई किला बनाने पर किसी को पाबंदी नहीं है कॉंग्रेस पार्टी ने क्या किसानों का करजा माफ किया बंद्रपदेश में करनाटक में पंजाब में जहां राउल गांज ने कहा था दस दिन में साफ कर देंगे देश देख रहा है कि एक तरफ देश विकास के और आगे बढ़ रहा है इमांदारी के और आगे बढ़ रहा है और एक तरफ कॉंग्रेस पार्टी देश को तोड़ने वाले और देश को भ कॉंग्रिस के मैनिफेस्टो पर पूछे का सवाल पर तेजस्पी आदब ने कहा उनके मैनिफेस्टो पर कुछ नहीं बोलेंगे क्योंकि हम लोग मुद्दों पर बात करना चाहते हैं आज रोजगार खत्म हो चुका है हम समिधान को बचाने की बात करते हैं गरीबी मिटाने की बात करते हैं और किसानों का भला कैसे हो उस पर सोचते हैं इनके पास कोई मुद्दा नहीं है इसलिए ऐसी बात करते हैं वहीं तेश पता प्यादब द्वारा ठाने में दर्श तेजस्वी आदब पूर्व पर्यटन मंत्री एवं भाशपा के पूर्व विधायक सुनील कुमार पिंटू ने अपना पाला बदल आग जदियों का हाथ थाम लिया है जदियों पार्टी कार्याले में जदियों के वर्या नेता ललन सिंग ने उनके जदियों में शामिल करने की घोशना की इस मौके पर जदियों ने उन्हें सीता मड़ी सीट से अपना उमिदवार बनाने की घोशना भी की आदने गरन्माव। यहाँ उपस्थित संजय सिंग जी है, संजय गांदी जी, आलोग जी, अब मुझे समस्थित यहाँ उपस्थित पाटी के दरिश्टगर्ड, सामने उपस्थित कभी पतरकार बन दो। आज मुझे अपार्ग प्रशंथा महस्थित हो रही है, इमानिये मुख्मंत्री जी, आदर्मी मुथीस कुमार्गी, कि निपृत में जो गिहार की दिकास की गती चल रही है, और देश में माननिये, प्रशंथा मंत्री स्रेक दरिश्टगर्ड के दितर्ग में, जो दिकास की गती चल रही है, जो डबल इंडियन की सरकार अभी चल रही है। उन्हों ने मुझे इस काविन समझा, कि मुझे सीता मरी से पाटी का मुदवार पुसित क्या है, मैं जत्तांतिर गडवन्न के मुदवार के रूप में, हर एक वेक्ति को ये विश्वास दिलाने की पुसित करता हूं, कि सीता मरी की जनता, की आवाज बनकर उनकी सदेव अधा करने का मैं उसी रखर दो, बहुत हो दिलने, फिरवाचिन छेतर से, डॉक्तर बरून कुमार को पर्तियासी कुसित किया थे, डॉक्तर बरून कुमार ने छेतर गूमने के बाद, स्वेंग पार्टी को लिग कर, उन्होंने चुनाव लड़ने से अपनी असमत्ता जता उन्होंने पार्टी को लिक दिया, जुनाव लड़ने मैं समद नहीं है। और इसलिए पार्टी ने यह फैसला किया, उनकी अरोद को शविकार किया है, जब को बोटवार को यह समद्त, असमदता बर्त करे है, उसमदारी तोर पर पार्टी को जटे पेरना पड़ता है, और जंता दली माइटर्ट के उमिद्वार स्री सुनीर कुमार की भी सितामारी से पार्टी के उमिध्वार होगे हुवे ड़ंकी मिले परते जस्वी के आज किसी भी तरह का बयान ना देने पर शुशील मोदी ने साधा निशाना, कहा तेश प्रताप को नीचा दिखाने की कोशिश की जा रही है परिवार में आठ महीने से तेश प्रताप घर पर नहीं गया डाइवोर्स देने का आवेदन दिया है जो तेश प्रताप को नीचा दिखाने के लिए ससुर को टिकर डे दिया गया तिजस्वी द्वारा, सत्या के वारिस बनने के लिए लालू परिवार में यह लड़ाई और संगर्स चल रहा है मोदी ने कहा यह लड़ाई सिर्फ दोनों भाईयों की बीच नहीं, मीसा भारती की भी स्टार प्रचारत क्यों नहीं बनाया गया क्या कमी थी मीसा भारती में, हो सकता है तेश प्रताप को पार्टी से निकाला भी जा सकता है तेश प्रताप में लालू की छवी है और लोग तेश प्रताप को पसंद करते हैं क्या कारण हो सकता है तेशपता आपको रोकने का? इस विवाद की कारण राजत के तमाम बड़े नेता चुपी थामे हुए है बड़े नेताओं को शिवानन तिवारी को इस पर बोलना चाहिए अजय चौथाला, अजय चौथाला, और उनके पोतें वहां भी सत्ता संगर्स चाहिए डिनके के अंदर देख लिए कुमार्शों में की पार्टी को देख लिए जिन लोगों ने एक से ज़्यादा संतानी पैदा कर दिया तो इस संतानों के बीच में वारिस की जो लडाई है कौन होगा स्री वारिस यह सकता संघर्स तो हना ही था तो यह को लोत आश्चरी की बात नहीं है और देखिए जो सबसे बदी बात है कि जब तेज परता प्यादवन डाइवोर्स का मुकदमा धैर कर रखा है तो वैसी स्तिती में उसके ससुर को टिकट देने का लखलब है जले पर नमक छड़कर आप एल मुझे मा यह जो लड़का इसने आट महीने से घर नहीं गया है मां से मिलने तक नहीं गया और इसके ससुर को अपने टिकट दे कर अब इसको जिल करने का काम कर रहे हैं यह लड़ाई केवल दो भाईयों में नहीं है आखिर बीसा भारती को प्रूल स्टार प्रचारक बनाएगा तो यह चुनों लड़ने वाले सभी लोग तो स्टार प्र दौभा है कि और जीव के जवाने से आज तक पाकिस्तान बें तब आए दिन देखते हैं इसलिए जो जो दोनों भाईयों का जो विवाद यह था है तो कि बड़ा भाई था और वो तो लालू की भाशा में भाशन करता है लालू की शैली में बोलता है और जो राज़त के मत दाता है वो तेज परताब से प्रभावित को कि वो तेज परताब में लालू की छवी को देखते हैं इसलिए जो करेंगे वो भुगते हैं उनके पार्टी का अंद्रोडी मामला है विचारे सारे निता चुप है शिवान तिवारी को भूलना चाहिए उनके प्रवक्ताओं क राजधानी पटना के चौक ठाना एलाके के कंगन घाट के पास माउप पर सवार होकर पुलिस अधिकारी और सैकडो की संख्या में पुलिस बल के साथ गंगा दियारे इलाके में गुस्तंपुर में छापिमारी की जहां पर पुलिस ने देशी शराब की भटी को ध्वस्त किया है। क्या जनकारे मिली थे सार। करके यह अपना कारवार कर रहे से लो भटी का कारवार कर रहे से लेकिन फुलिस के जाते ही लगता है कि इसी तरह के सुन्हों को भनक मिल गए यहां से भाग गया लेकिन उनको भटी को पुरुपर के से दिस्टॉट किया। राज़ानी पटना के होटल में समधाता समेलनकर जदियू नेता और पूर्वे सदस्य बिहार विधान परिशत के आजाद गांधी ने कई साथी कारे करताओं के साथ पाटी छोडने का एलान किया। जदि और भाशपाप पर कई गंबीर आरोफ लगाते हुए विहार के पिछडी जाती को छलावा देने की भी बात कहते हुए ये कहा कि केंडर सरकार और राजसरकार अपने विकास के मुद्दों से भटक चुकी है और जनता के साथ भरोसे को गीतने का काम किया था वो कहीं अच्छूता नजर आ रहा है इसलिए हम लोगों ने यह निर्णाय लिया है कि हम जल्द ही विहार में महाकंडबंधर में शामिल होने जा रहे हैं जो कि पिछडी जाती के लिए काम करेगी हर छोटे छोटे बच्चे जो विध्याले में जाते थे आज विध्याले में नहीं जाने के का जगा पर तो सराम का जंदा करने लेगे बिहार बढ़ा नहीं वलकि बिहार बहुत पीछे चला गया इन तमाम मुद्दों को देखते हुए हम लोग जितने साती के साथ जदिव में गहते हम लोग तमाम साती जो है हम लोग जनता दलिव के बदों से हम लोग इस्तफा देखते हैं कर दो